पिछली पार्ट में मिनियन अपने मालिक को एक भालू से मरवा देती हैं उसके बाद ये अपने लिए कोई दूसरा मालिक ढूड़ने निकलती हैं तबी इन एक अंधेरे कमरे में एक ड्रैकुला सोया हुआ मिलता है लेकिन मिनियन्स गलती से इसे भी सूर्य की रोशनी से जल लेकिन यहां इन्हें अपने मालिकों की याद आने लगती है इसलिए इन में से तीन मिनियन्स फिर से कोई नया मालिक ढूड़ने जाती हैं तबी इनके गुफा में तीन बड़े हिम्मानों आती हैं इन्हें ये मिनियन्स अपना मालिक बना लेती हैं और ये अपने मालिक को खुश करने के लिए वहाँ नाच गाना करने लगती हैं तभी वहाँ एक मिनियन जोर से भूपू बजाता है जिससे एक बर्फ का टुकड़ा उस बड़े हिम्मानों के उपर गिर जाता है फिर बाकी के हिम्मानों गुस्सा होकर इन्हें वहाँ से भगा देती हैं